एक, आपका पहला सवाल है, कौन सा पक्षी अपने आप को शीशे में पहचान लेता है? आपका ऑप्शन है अ तोता, बी कबूतर, सी बाज, डी कौवा। आपका सही जवाब है कबूतर। दो, आपका दूसरा सवाल है, किस पेड़ को घर में नहीं लगना चाहिए? आपका ऑप्शन है अ नीम, बी पीपल, सी बरगद, डी तुलसी। आपका सही जवाब है पीपल। आपका तीसरा सवाल है, भारत की सबसे पुरानी नदी कौन सी है? आपका ऑप्शन है अ सिंधु नदी, बी गंगा नदी, सी गोदावरी नदी, डी गोमती नदी। आपका सही जवाब है सिंधु नदी। चार, आपका चौथा सवाल है, दुनिया का सबसे महंगा पदार्थ क्या है? आपका ऑप्शन है अ हीरा, बी सोना, सी यूरेनियम, डी संगमरमर। आपका सही जवाब है यूरेनियम। पाँच, आपका पांचवा सवाल है, दुनिया में सबसे महंगा खून किस जीव का होता है? आपका ऑप्शन है अ केकड़ा, बी सांप, सी मगरमच्छ, डी कुत्ता। आपका सही जवाब है केकड़ा। छह, आपका अगला सवाल है, काला सोना किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है अ हीरा को, बी चांदी को, सी कोयला को, डी उपयुक्त सभी। आपका सही जवाब है कोयला को। आपका सातवां सवाल है, किस देश में शादी करने से पहले रोना पड़ता है? आपका ऑप्शन है अ चीन में, बी अमेरिका में, सी पाकिस्तान में, डी नेपाल में।
आपका सही जवाब है चीन में। आठ। आपका अगला सवाल, किस जीव को कोरोना वायरस नहीं होता है? आपका ऑप्शन है आ चूहा, बी बिल्ली, सी कुत्ता, डी शेर। आपका सही जवाब है चूहा।
आपका अगला सवाल है, सबसे सस्ता सोना किस देश में मिलता है? आपका ऑप्शन है अमेरिका में, बी दुबई में, सी श्रीलंका में, डी रूस में। आपका सही जवाब है दुबई में। आपका दसवां सवाल है, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था? आपका ऑप्शन है ग्वालियर में, बी उड़ीसा में, सी वाराणसी में, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब है वाराणसी में। आपका अगला सवाल है, भारत को अंग्रेजों से आज़ादी किस वर्ष मिली थी? आपका ऑप्शन है 1950 में, बी 1945 में, सी 1947 में, डी 1940 में। आपका सही जवाब है 1947 में। आपका अगला सवाल है, भारत में सबसे पहले सूरज किस राज्य में दिखाई देता है? आपका ऑप्शन है Uttar Pradesh, B Bihar, C Arunachal Pradesh, D Madhya Pradesh. आपका सही जवाब है अरुणाचल प्रदेश। आपका अगला सवाल है, चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म भारत के किस राज्य में हुआ था? आपका ऑप्शन है Bihar, B Gujarat, C Maharashtra, D Madhya Pradesh. आपका सही जवाब है मध्य प्रदेश। आपका अगला सवाल है, कौन सा जानवर अपनी जीभ से अपना कान साफ करता है? आपका ऑप्शन है जिराफ, बी हाथी, सी कुत्ता, डी बिल्ली। आपका सही जवाब है जिराफ। आपका अगला सवाल है, पृथ्वी से चंद्रमा तक पहुंचने में कितने दिन का समय लगता है? आपका ऑप्शन है दो दिन, बी तीन दिन, सी चार दिन, डी पाँच दिन।
आपका सही जवाब है तीन दिन। आपका अगला सवाल है, भारत का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है दिल्ली को, बी मुंबई को, सी गुजरात को, डी केरल को। आपका सही जवाब है मुंबई को। आपका अगला सवाल है, भारत में राष्ट्रगान पहली बार कहां पर गाया गया था? आपका ऑप्शन है दिल्ली में, बी मुंबई में, सी कोलकाता में, डी चेन्नई में। आपका सही जवाब है कोलकाता में। आपका अगला सवाल है, नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? आपका ऑप्शन है भाग जाना, बी छूट जाना, सी दौड़ जाना, डी भाग आना। आपका सही जवाब है भाग जाना। आपका पहला सवाल है, दुनिया में पहले मुर्गी आई कि अंडा? आपका ऑप्शन है अंडा, बी मुर्गी, सी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब है मुर्गी। आपका अगला सवाल है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? आपका ऑप्शन है तोता, बी कबूतर, सी बाज, डी मोर। आपका सही जवाब क्या होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।